Oh yeah.
Hi folks, how are you all? आप सब खुश तो हो ना? अगर आप खुश नहीं हो तो कमेंट करके बताओ कि आप खुश क्यों नहीं हो, और सिंपली तरीके से नहीं, एक फनी लाइन में आपको बताना है कि आप खुश क्यों नहीं हो। आप कोई मूवी लाइन यूज़ कर सकते हो, आप कोई सॉन्ग यूज़ कर सकते हो अपनी फीलिंग डिस्क्राइब करने के लिए, या आप कोई एग्जाम्पल यूज़ कर सकते हो, बट मेक श्योर कि वो एक लाइन हो। I just want to see कि कितने क्रिएटिव हो आप, तो take it as a challenge. तो मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जाके सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को लाइक करना, क्योंकि I am making this from all my heart, और तो you will get to know Afghanistan and Indian trade show जिसमें मैं गई थी, और मैं घूमने नहीं गई थी, मैं वहाँ काम करने गई थी। तो मैं आपको वो एक्सपीरियंस बताने वाली हूँ।
I'll be your anything if you be the one to take me home. 'Cause right now everything makes me wanna leave this place and roam. Make me feel alive. Take my hand and run, let me be the one. Let's just take a dive. Night's only begun, don't you think we're done?
And this event is one of my biggest achievement in my MBA journey. और this is really overwhelming. शायद मैं बीच में रो भी दूँ, नहीं, आ, मैं कोशिश करूँगी कि मैं ना रोऊँ, क्योंकि जब भी वो चीज़ें रिकॉल करती हूँ मैं तो बहुत ही ज़्यादा हैप्पीनेस आ जाती है, और वो हैप्पीनेस ऑब्वियसली आंसू की, आंसू के ज़रिए वो, अ, बॉडी से निकलती है हैप्पीनेस। तो, अ, तो मे बी मैं रोऊँ तो आप मेरा मजाक मत उड़ाना। तो जोक्स अपार्ट, ये एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा होने वाला है, बहुत एक्साइटिंग होने वाला है, और एक आ, और आप एक नए इवेंट के बारे में जानोगे। तो आप, अगर आप एक्साइटेड हो तो पूरी वीडियो देखना, क्योंकि, क्योंकि इस एक्सपीरियंस से मैंने भी बहुत कुछ सीखा था। Whoever I am today, I am because of the small opportunities that I took up during my MBA journey, and मैंने उन अपॉर्चुनिटीज़ को बहुत अच्छी तरह से संभाला और पूरा किया, अपना बेस्ट दिया, हाई क्वालिटी वर्क प्रोवाइड किया, और इसलिए आज मैं आपके सामने हूँ जहाँ भी हूँ। तो आप ये वीडियो पूरी देखना और वीडियो को लाइक करना मत भूलना और कमेंट भी करना। एक तो आपको कमेंट करना है कि आप दुखी क्यों हो, और अगर आप खुश हो तो तब भी कमेंट कर सकते हो, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, मैं आपको पीटूंगी नहीं, राइट। तो चलते हैं इस जर्नी पे साथ में।
तो ये इवेंट है India and Afghanistan trade show जो कि हुआ था दिल्ली में जे डब्ल्यू मैरियट में। यस तो बहुत ही बहुत ही ज़्यादा मज़े आए थे। अभी मेरे कलीग्स थे, जो भी मेरे फ्रेंड्स मेरे साथ गए थे दे वुड अग्री और ये वीडियो पूरी देखेंगे, क्योंकि यहाँ पे उनको भी ऐसी चीज़ें पता चलेंगी जो उन्हें रिकॉल कराएंगी और वो शायद रोने लगे। बट गाइस रोना मत, ऐसे एक्सपीरियंस बहुत अच्छे होते हैं और हमेशा चेरिश करना चाहिए, रोना नहीं चाहिए। शायद मैं ही रो जाऊँ बताते बताते, सॉरी। तो तो ये जो इवेंट था ये दिल्ली में था और ये फाइव डेज़ इवेंट था। टू डेज़ की ट्रेनिंग थी हमारी और and we went as data collectors there. India and Afghanistan trade show was organise by USA, जिनके अंडर हम एज अ डेटा कलेक्टर गए थे काम करने वहाँ पे। बट काम तो हमने कम किया, हमने मस्ती वहाँ पे बहुत ज़्यादा करी और लर्निंग बहुत ज़्यादा करी और इंटरेक्शन भी किया और बहुत कुछ किया। हम बताएंगे आपको, मैं बताऊंगी आपको। तो जैसे मैंने आपको बताया, it was five days event, two days we had training और थ्री डेज़ का इवेंट था। जो फर्स्ट डे था वो बहुत ही एक्साइटिंग था। हम अपने मेंटर्स से मिले। Two of our mentor was from America और third mentor was male and he was Afghani and he was really really sweet. तीनों ही स्वीट थे और तीनों ही बहुत ही बहुत ही ज़्यादा अच्छे थे। आई एम नॉट श्योर कि इंडियन मेंटर्स ऐसे होंगे, but they were really hard working. I guess वो तीन से चार घंटे ही सो रहे थे इस इवेंट के लिए, क्योंकि वो उन्हें सारा ऑर्गेनाइज करना पड़ रहा था। हमारे मेंटर्स को इस इवेंट का डेटा कलेक्ट करके देना था और हम उनकी हेल्प कर रहे थे एज अ डेटा कलेक्टर, जो कि डेटा कलेक्ट करते वेंडर्स से बात करते। तो वेंडर्स कौन थे? तो बोला कि ये इंडिया और Afghanistan trade show था, so there were many Afghanis vendors जो Afghanistan से इंडिया आए थे इस ट्रेड शो के लिए अपना प्रोडक्ट शोकेस करने और बेचने। हमारी फर्स्ट डे ऑफ ट्रेनिंग बहुत ही एक्साइटिंग था। हमने कुछ काम नहीं किया, फर्स्ट डे हमारा बस रैपो फॉर्मेशन था। हमने अपने मेंटर्स को जाना, मेंटर्स ने हमको जाना और जो भी हमारे कलीग्स थे हम सबको नहीं जानते थे ऑब्वियसली। तो हमने आइस ब्रेकिंग सेशंस किए। तो तीन गेम थे। एक गेम था कि हमें ऑब्वियसली इंट्रोड्यूस कराना था अपने आप को। सेकंड गेम था पासिंग द पास, बट हमें कुछ पास नहीं करना था, हमें वर्ड हमें वर्ड सेंटेंस पास करने थे अपने टीममेट को। टीम डिवाइड हो गई थी। जो हमारे टीममेट ने हमें वर्ड या सेंटेंस बताया है, हमें उसे अपने टीममेट को बताना था। तो this was really interesting game और ये डेटा कलेक्टर जो हमारा रोल था उससे रिलेटेड था, क्योंकि जब हम डेटा कलेक्शन कर रहे थे हमारी लिसनिंग स्किल्स बहुत अच्छी होनी चाहिए थी। तो इसलिए इस गेम से पता चला कि किस टीम के मेंबर्स की लिसनिंग स्किल अच्छी है। तो आई एम नॉट श्योर कि कौन जीता था, आई एम नॉट श्योर कि मेरी जिसमें मैं थी मेरी टीम जीती थी कि नहीं जीती थी, तो वो मेमोरी फेड अवे हो गई है, but it was really enjoying. और एक दूसरा गेम था वो भी टीम में ही था और वो बहुत ही बहुत ही ज़्यादा अच्छा था।
हमारे टीममेट्स बाहर गए थे और हमें ढूंढना था। हमें, हमारे टीममेट्स जगह जगह छिपे हुए थे और हमें उन्हें ढूंढना था। तो this was all and one of the most exciting thing was खाना। जब हम सुबह जाते थे, दस बजे पहुंच जाते थे, हमें ब्रेकफास्ट मिलता था, टी एंड बिस्किट। देन बारह बजे के आसपास हमें स्नैक्स मिलते थे एंड स्नैक्स में एक पूरा um, एक पूरा कॉम्बो आता था बॉक्स में एंड इट वॉज डिलीशियस. हमें पता नहीं कितनी दो तीन डेजर्ट मिलती थी, there were two kinds of juices और फ्रूट्स थे और बहुत कुछ खाने का था। और लंच में फिर हमें बॉक्स मिलता था और उसमें से हम खाते थे एंड देन शाम को जाने से पहले हमें दोबारा स्नैक्स मिलता था। हमारा पेट एकदम फुल हो जाता था। मेरे को याद नहीं है कि मैं घर जाके खाना खाती थी कि नहीं खाती थी उस टाइम। और सेकंड डे जो था, हम हम फेडअप हो गए थे इतने खाने से, हमें खाना नहीं खाना था और it was really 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 amazing. तो सेकंड डे की मैं बात करूँ तो सेकंड डे हमारा जो ट्रेनिंग था वो हमारे रोल से रिलेटेड था। वी वर गिवन टैब जिसमें हमें ऐप डाउनलोड करके दे दी गई थी, जिसमें हमें डेटा कलेक्ट करना था वेंडर्स से बात करके। तो वी वर तो we did we basically did role play कि कभी मैं वेंडर बनी, मेरी जो कलीग है वो डेटा कलेक्टर बनी। तो मैं एज अ वेंडर उन्हें इंटरव्यू दे रही हूँ और प्री प्लान क्वेश्चंस थे जो मेरे को पूछने थे और आंसर लिखने थे। So it was a practice session कि हम हम वेंडर्स को कैसे सुनेंगे और उनसे कैसे बात करेंगे, क्योंकि वेन क्योंकि वेंडर्स भी ह्यूमंस है और ह्यूमंस बहुत बहुत डिफरेंट होते हैं एक दूसरे से। तो कुछ वेंडर्स रूड हो सकते हैं, कुछ वेंडर बहुत स्वीट हो सकते हैं, कुछ वेंडर्स बिजी भी हो सकते हैं। तो बिजी वाले सिचुएशन में हमें कैसे हैंडल करना था, तो इस सब की इस सब की हमें ट्रेनिंग मिली second day which was last day of our training. और थर्ड डे जो था वो फर्स्ट डे ऑफ इवेंट था। तो वी वर ऑल एक्साइटेड। जब हम घर गए पूरा पेट भरा हुआ, मैंने कुछ नहीं खाया घर आके क्योंकि पेट इतना भरा हुआ था और हमें इतना खाने को मिलता था और हमारे मेंटर्स जो थे वो इतना प्यार देते थे कि मैं क्या बताऊं। This was overwhelming experience. मैं जब आपको ये बता रही हूँ तो मैं पता नहीं कौन से आसमान पे हूँ और आई विश कि ये दोबारा मेरे को एक्सपीरियंस मिले। तो अब आता है first day of event. Yes, India Afghanistan trade show finally start हुआ। ग्रैंड ओपनिंग थी, एक बहुत बड़ा सा हॉल सजाया था, जे डब्ल्यू मैरियट पूरा बुक था। जो भी इस जो भी इस ट्रेड शो में आए थे वो जे डब्ल्यू मैरियट में रुके थे and I guess the stay was free of cost, vendors के लिए भी और जो मीटिंग्स के लिए थी। तो फर्स्ट डे जो था it was booked for B to B meetings only and general public was not allowed on the first day. Second and third day of event से जनरल पब्लिक अलाउड थी। First was B to B meeting, business to businessman meeting हो रही थी ताकि वो ग्रैंड लेवल पे कोलैब कर सकें, अपना बिजनेस दूसरे को पिच इन कर सकें और दूसरा इंटरेस्टेड है तो वो कोलैब कर सकें, अग्रीमेंट कर सकें। तो बहुत सारे बिजनेस की वहाँ से शायद शुरुआत हुई, वहाँ उनके कोलैबोरेशन की शुरुआत हुई एंड I am sure कि उन्होंने ग्रेट हाइट्स रीच किए हैं अभी तक। इट वॉज इन 2019, तो, तो दो साल ऑलरेडी हो चुके हैं इस इवेंट को। लगता नहीं है दो साल कहाँ बीत गए, पता नहीं दो साल कहाँ बीत गए। ओके, फर्स्ट डे थोड़ा हमारे लिए भी डिफ़िकल्ट था क्योंकि I have never interacted with any Afghani before this event, तो थोड़ा रैपो फॉर्मेशन में थोड़ा डिफ़िकल्टी आया। बट जब हमने देखा कि Afghani people are so sweet, अगर आप उनसे एक बात करोगे तो दो, वो दो बात करेंगे। एंड एक और डिफ़िकल्टी थी यहाँ पे कि few of the Afghani vendors जिनके बूथ वहाँ लगे हुए थे, दे डिडंट नो हिंदी, तो वहाँ पे हमें ट्रांसलेटर की ज़रूरत थी। तो एक हमारे मेंटर थे हु वाज फ्रॉम Afghanistan, हम उनको एज ए ट्रांसलेटर लाते थे कि सर हेल्प अस, तो वो हमें हिंदी में बताते थे और हम टैब में और हम क्वेश्चन में आंसर फिल करते थे। So it was amazing and you know what, it is really good. अगर आप किसी भी इवेंट में जा रहे हो जहाँ पे फॉरनर्स हैं, जहाँ पे there are people who are not from your country, तो वहाँ पे just try to interact with those people, क्योंकि इससे जो हमारे मन में स्टीरियोटाइप्स होते हैं वो हट जाते हैं and we get to know the real people. Afghanistan वाले लोग बुरे नहीं होते, बट स्टीरियोटाइप ऐसा बनाया हुआ है कि Asghani आर बैड और Afghani have this bad habit और that bad habit, और ये हर कंट्री के साथ हैं। इन इंडियंस को लेके भी बाहर बहुत मिसकंसेप्शंस हैं कि इंडियंस ऐसे हैं, इंडियंस वैसे हैं, बट जब यूएसए वाले कोई इंडियन फ्रेंड बनाते हैं, their misconception changes, their, their thought process towards Indian changes. तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगी, कहीं भी आप किसी भी इवेंट में जाओ, just don't restrict yourself to you and your friends, talk to other people. बहुत ही मज़ा आता है एंड दूसरों को जानने में बहुत ही बहुत ही बहुत ही एक्साइटिंग एक्सपीरियंस होता है, ट्रस्ट मी। तो इसमें जब वेंडर से बात करते थे, some were very friendly, some were, some were very restricted कि वो बताना नहीं चाह रहे। एंड एक और बात, जब हम डेटा कलेक्ट करते थे उनसे, तो एक वेंडर थे जो हमसे झूठ बोलते थे अपने सेल्स को लेके। I, I am not sure about the reason, but वो हमें करेक्ट डेटा नहीं देते थे अपने सेल्स का कि उन्हों-, उनका कितना सेल्स हुआ। जब भी हम उनके पास जाते थे तो वो कहते थे नहीं आज कोई सेल नहीं हुई, बहुत बुरा हाल चल रहा है। बट हम जब भी देखते थे उनके पास कोई कस्टमर खड़ा होता था और वो बाय भी करते थे सामान। तो ये बहुत ही फनी इंसिडेंट था और इसलिए मैं आपको कह रही हूँ कि जब भी आप किसी इवेंट में जाओ तो जस्ट टॉक टू पीपल, क्योंकि बहुत ही भिन्न भिन्न प्रकार के लोग हैं, बहुत भिन्न भिन्न प्रकार की जातियाँ हैं इस दुनिया में, राइट। तो, तो ये फर्स्ट लर्निंग है आपके लिए इस वीडियो से कि जस्ट टॉक टू पीपल। कहीं भी आप इवेंट में जा रहे हो, अगर किसी कैफ़े में भी जा रही हो और कोई फ्रेंडली आपको लुक दे रहा है तो आप उनसे, तो आप उनसे बात कर सकते हो। जस्ट डोंट फ्लर्ट, बस बात करना।
राइट। तो मैं आगे बढ़ती हूँ अपनी वीडियो के साथ, अपने एक्सपीरियंस के साथ। मैं इतनी एक्साइटेड हूँ, फर्स्ट डे पे ही, फर्स्ट डे बताने में ही मैं इतनी एक्साइटेड हूँ, शायद मैं वीडियो के एंड तक बेहोश हो जाऊँ। अगर मैं बेहोश हो जाऊँ तो डोंट माइंड, क्योंकि मैं ये अपलोड कर दूँगी। <laughs> तो आगे चलते हैं। Second day was really hectic for us as well, क्योंकि सेकेंड डे जो था वो जनरल पब्लिक के लिए ओपन था। So there was huge crowd, क्योंकि Afghanistan trade show कोई छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात थी। जो तो जनरल पब्लिक जो है वो आया था and it was beautiful decoration. अगर आप देखते हैं वहाँ जाके तो बूथ्स लगे हुए थे, बहुत ही अच्छी तरीके से ऑर्गेनाइज किया, किया गया था and there were several booths. अगर आप कपड़े, अगर आप कपड़े लेना चाहते हैं Asghani पीपल के तो आप कपड़े ले सकते थे। कारपेट, कारपेट इतने सुंदर सुंदर बड़े बड़े, jewellery, they were famous for jewellery and gems. बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा सुंदर ज्वेलरी, बहुत ही ज़्यादा सुंदर ज्वेलरी थी। और एक प्रॉब्लम हमने फेस करी उस टाइम, प्रॉब्लम ये थी कि vendors were really busy with the general public. तो हमें दो टाइम इंटरव्यू लेना था, first in the morning and second in the evenings. Evening में हमें उनकी सेल्स रिपोर्ट लेनी थी और इन द मॉर्निंग में हमें प्रीवियस डे की सेल्स रिपोर्ट लेनी थी और प्रीवियस डे का एक्सपीरियंस लेना था उनका, overall experience and overall, uh, overview. तो बहुत ही डिफ़िकल्ट हो गया था। मॉर्निंग में थोड़े वेंडर्स हमें इंटरव्यू दे, दे भी देते थे क्योंकि मॉर्निंग में इतनी पब्लिक नहीं आती, बट शाम को it was really difficult to catch them up क्योंकि वो बहुत बिजी होते थे और ऑब्वियसली उनकी सेल्स हो रही है तो हम भी इंटरप्ट नहीं करना चाहते थे। But it was really difficult क्योंकि हम, हमें जो सेवन टू एट वेंडर्स अलॉट हुए थे, हमें उनके interview at the end of the day हमारे मेंटर्स को देना होता था। बट आर मेंटर्स, जैसे मैंने आपको कहा कि they were really helpful and understanding, तो, तो उनको कोई भी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हुई क्योंकि उन्हें पता था they are human and they were so empathetic कि ऑब्वियसली वेंडर्स बिजी हैं तो हम भी डेटा कहाँ से कलेक्ट करके देंगे। So they were, they were really really helpful. And second day पे बहुत स्पेशल चीज़ हुई, one of our mentor appreciated us all. हमने इतना अच्छा काम किया था और हमने इतने अच्छे अपने दिल से काम किया था कि उन्होंने हमें इतना अप्रिशिएट किया and we all were at the verge of crying, right. तो बहुत ही स्पेशल था। And you know folks, these, these small moves of gratitude is what makes your life happier and which brings smile on your face. Trust me, अगर आपको कोई अप्रिशिएट करता है तो आपके फेस पे अचानक से स्माइल आ जाएगी। नोटिस करोगे कि आपके दिल को थोड़ी सी छोटी सी और, अ, अच्छी अच्छी खुशी होगी, like you will feel light. तो ग्रैटिट्यूड बहुत अच्छी चीज़ होती है। अगर आपको कोई अच्छा लगता है, अगर आपको जो काम दूसरे ने किया है तो जस्ट अप्रिशिएट, और कुछ नहीं, अप्रिशिएट। तो बहुत हो गई ज्ञान की बात। अब मैं बात करती हूँ last day of the event. Last day of the event बहुत ही बहुत ही डिफिकल्ट था हमारे लिए, क्योंकि वो लास्ट डे था। Like after this day we will not be meeting our mentors, we will not be going to J W Marriott, क्योंकि, क्योंकि स्टे करना अलग बात है, किसी इवेंट के लिए इतने बड़े होटल में जाना इज़ डिफरेंट थिंग, क्योंकि it was, uh, the decoration of the event was at another level, like another level, it was extremely beautiful. तो, अ, लास्ट डे हमारे लिए बहुत ही डिफ़िकल्ट था, मतलब सेम था क्योंकि जनरल पब्लिक, अ, भी थी और सेम प्रॉब्लम हमने फेस करी थी जहाँ पे वेंडर्स वर सो बिजी कि हम उनसे इंटरव्यू नहीं ले पाए, मॉर्निंग में भी हम नहीं ले पाए। याद है थोड़े टाइम पहले ही मैंने अभी बताया था कि वेंडर एक झूठ बोलते थे हमसे, तो ही कंटिन्यूड लाइंग, वो झूठ ही बोल रहे थे पूरी, पूरे इवेंट में उन्होंने हमसे झूठ ही बोला है कि नहीं उनकी कोई सेल नहीं हुई, बट हमें पता है कि उनकी बहुत सेल हुई है। And I guess he was, he was in the list of top vendors who had sales during that event. और पर, पर पता नहीं कि वो झूठ बोल रहे थे, किसी भी रीज़न से झूठ बोल रहे थे, but he was a good personality, तो इसलिए वो मेरे दिमाग में भी रहे। और भी बहुत सारे वेंडर्स थे जिन्होंने बहुत अच्छे तरीके से बात किया। And second day we said goodbye to all of them. और यू वोंट बिलीव इट, हमने अपने मेंटर्स के साथ लास्ट डे हम अपने मेंटर्स के साथ रोए भी हैं, सीरियसली रोए हैं, क्योंकि it was really overwhelming. They were so happy with our work कि लास्ट दिन उन्होंने हमें बहुत अप्रिशिएट किया और हमारे साथ बहुत अच्छी अच्छी फ़ोटो खिंचाई और हमें बहुत अच्छा अच्छा खाना मिला। और खाना तीनों इवेंट में था और बहुत ही ज़्यादा अच्छा खाना था, डिलीशियस खाना था और बहुत सारा खाना था। अगर आप नॉनवेज खाते हो तो वहाँ नॉनवेज भी था, अगर आप वेज खाते हो तो वहाँ वेज भी था, सब था वहाँ। So we are at the end of this video. I am sure कि आपको ये एक्सपीरियंस मेरा बहुत पसंद आया होगा। आई होप कि आप भी वहाँ होते ये चीज़ें एक्सपीरियंस करने के लिए। एंड आप में से कोई मेरा फ्रेंड है जो मेरी वीडियो देख रहा है ये वाली, तो आई एम श्योर कि you were able to recall it all. But I hope कि आप रो नहीं रहे हो, क्योंकि मेरे को इस वीडियो के थ्रू किसी को रुलाना नहीं था, बस, अ, अ, थोड़ी मेमोरीज रिकॉल करानी थी। Those were the beautiful days. 2019 was just beautiful. और there are few learnings from this event that I would like to share with you. First was कि टीम वर्क। हमने एक टीम होके काम किया, वो मेरे कलीग्स की, मेरे टीममेट्स की, तो उन्होंने भी बहुत हेल्प करी, हमने एक दूसरे की बहुत हेल्प करी। जैसे कोई वेंडर मेरे फ्रेंड को अलाउट हुआ था और वो उस और वो एक टाइम पे फ्री था और मैं उस टाइम पे फ्री नहीं थी, तो मेरी फ्रेंड वो वेंडर का इंटरव्यू ले लेती थी। So this was small Small gesture that I loved and we had a good bond. और जब भी हम फ्री होते थे तो हम बाहर फ़ोटो खिंचाने चले आते थे। And J W Marriott is beautiful, बहुत ही अच्छा इंटीरियर है और अगर आप जे डब्ल्यू मैरियट जाओगे तो बाहर कोर्टयार्ड में ज़रूर बैठना and it is beautiful and वहाँ पे आपकी बहुत अच्छी पिक्चर्स आएंगी। Second was data collection. I am from psychology background, तो मेरे को डेटा कलेक्ट करना ऑब्वियसली आता है, but it was a good experience जहाँ पे मेरे को दूसरों से बात करनी थी and that person was not from my country and talking to Afghani people was a great experience क्योंकि they are really sweet and बहुत ही sweet and simple Afghani people थे जिनसे हमारी इंटरेक्शन हुई। थर्ड वाज रैपो फॉर्मेशन। आपको लगता है कि रैपो बनाना बहुत ईजी है, बट नो, रैपो बनाना बिल्कुल भी इजी नहीं है और in specially in a scenario जहाँ पे दूसरा बंदा बिजी, uh, वो आपको टाइम क्यों दे, आपको अच्छा रीज़न देना पड़ेगा वहाँ पे और uh, अपनी रैप और रैपो बनाने के लिए एक अच्छा रीज़न देना पड़ेगा उसे कि कि वो आपको अपना अपने कुछ सेकंड्स भी क्यों प्रोवाइड कराए। तो in such a case you have to empathise with the other person. अगर वो बिजी बिजी भी है, just respect his or her time. So these were my learnings और uh, इस वीडियो में बहुत मज़ा आया। मुझे नहीं पता कि आपको मज़ा आया मेरी स्टोरी सुनने में कि नहीं, but this was one in a lifetime opportunity जो कि कुछ ही बच्चों को मिली मेरे कॉलेज से। ऑब्वियसली हमारा इंटरव्यू हुआ था और उसके बेसिस पे हम इस स्टेज शो में गए थे and it was incredible, incredible मतलब इनक्रेडिबल। आपको शायद मेरी बातों से पता चल गया होगा कि वो बहुत ही स्पेशल इवेंट था। अगर आपको भी ये इवेंट बहुत स्पेशल लगा और आपको ये वीडियो बहुत स्पेशल लगी, एक्साइटिंग लगी और प्यारी लगी, मतलब जो भी लगी, आप प्लीज़ कमेंट करके बताओ क्योंकि I made this video from all my heart. आपको पता ही चल गया होगा, बीच में मैंने रो रोने की एक्टिंग भी की थी, बट मैं नहीं रो रही थी, but I feel like crying क्योंकि वो 2019 की मेमोरीज मेरे दिमाग में चल रही हैं एक मूवी की तरह and it's difficult for me to just accept it कि वो टाइम चला गया। राइट right, अब हम सब बड़े हो गए, दो साल बीत गए हैं and it's a tough time now. तो till the next video, bye folks, take care and subscribe to my channel. Bye bye.